Nagaur जिले के ग्राम सुजानपुरा में लूट की वारदात का मामला सामने आया है। आपको बता दें कि अज्ञात लुटेरों ने घर में सो रही बुजुर्ग दंपत्ति को रविवार रात्रि में बंधक बनाकर इस वारदात को अंजाम दिया है। साथ ही जान से मारने की धमकी देकर घर में रखे 6,60,000 रुपए लूट कर फरार हो गए।
ये कमरो हो, ये कमरा के माई सुता बेटा ए तो गदरा पर सुती थी तख्ता के ऊपर। जो भाई आया जना आके धक्को लगा आड़ा पटक दिया, हमने रजाई के बारे निसरबादी कोनी। तो मैं जाने आके कोई दर्द हो जना बारह मिले तो मैं क्यों जी छोड़ो, मैंने छोड़ो छोड़ो करियो। तो वह जो मारे पर हाथ पकड़ लिया हमारा और मारो मुंडो बीच लियो और मारे ऊपर पिस्तौल चलाई दिखाई। मैं कहते बोली रोवे कौन ले मुझे पिस्तौल काटला और मारा हाथ बांध दिया, मारा पग बांध दिया और रजाई मारो मुंडो ढक दियो। अब बात है 1:30 बजे के 2 बजे के बीच में, 2:30 बजे हाँ 3 बजे के बीच
3 बजे, 1:30 बजे 3 बजे तक।
वह को ठाकुर मैं रजाई ओढ़िया सुती ए बाहर को करियो तो मजे के दर्द को कोई तो मुझे मार पर रजाई के चित ऊपरी चिती मन तो मुझे जी मन छोड़ो कहीं वो था कहीं वो बा मुझे चुप रहे कौन रहे। मैं तो दो ही मरी बरार दोनों ही आमे मैं 12 आया का कत्ता जी को मन हटा कोनी। पे पीछे तो मकान काम जो बरिंडा के माँ या कमरा में तिबारा में तो बम के मैं संभाल तो मिलड़ा है कोनी। अरे बम लाद्या का भाई लिगा मन तो छोड़िया कोनी।
मैं तो पड़ोसन बुला आडो खुला ही।
अरे लेर मका हाथ भी मका बांध गा अने नीचो पटका और मन रजाई ओडार तक तब छोड़ गा। और फिर जो आपका गया तो मका आगल देगा तो मैं तो पड़ोसी ने कोई जंगला वो तो खोल खुलाए अरे ये ला फाड़िया बंद।
हम तो
नाम क्या है आपका?
मारो नाम तुलसी नाम है।
लड़ला कमरा को बाहर नहीं से राजा उठा पड़े।
मैं तो बाहर लेरला कमरा को पास आया बाहर नीचे नीचे जाना मैं तो टावड़ा दूजा खोल लिया जना कोई मन कमरा को कहीं सूत को नहीं मान मन तो
श्री अर्जुन राम सनो पद्माराम जाति जाट, उम्र 73 साल, निवासी सुजानपुरा, साथ में पत्नी तुलसी देवी, ये दोनों अपने कमरे में सो रहे थे। अचानक रात्रि को चोर प्रवेश कर घर में दोनों को डरा धमका के और 6.5 लाख रुपए ले गए। एक रजाई, एक गद्दा। तलाश जारी है, आसपास सीसी कैमरे खंगाले जा रहे हैं, जल्दी ही गिरफ्तार कर लिए जाएंगे।
अब जो मैं हा भी मकान में तो 3 जना गया, 4 जना समझ लो, 3-4 आप माने दादा था नहीं पड़े को। और दूसरा मकान में घुस गया, वह आपको सामान काटा लगा और माने भाई 3-4 जगह दाब लिया और मारपीट करी, बांध दिया। बाद में आपका सामान का जो तब माने छोड़ा को नहीं, दाब लिया, कोई कट पकड़े, कोई पग पैर पकड़े बांध दिया, हाथ बांध दिया।
बाद के मान बे चलिया गया वे मकान वाला निसर साथ चलिया गया माँ के बारह आडो जड़ गया, वार जड़ गया। तो मैं टाइम वो पड़ोसिया ने हेला पाड़ पड़ार किया जी मुश्किल खुलाया। 1:30 बजे के 3 बजे के बीच, 1:30 लेर 3 तक। और मैं बैठा भी आप सुता है आज बैठे दाब मन बांध दी यार, मारपीट करी। जरा मकाना में सामान बागा जिया आता है जिया बे लेर चला गया, एक घड़ी ले गया, ऊँटी ले गया, पीसा ले गया, एक चादर ले गया, रजाई ले गया, यहाँ की सामान ले गया। बैर कई तरह को सामान यहाँ को जो मना अनाज भी को नहीं के भाई कहीं कहीं ले गया भाई, माँ की हालत खराब कर दी, मारपीट करी।
कायमगंज के गांव मझेला में बीती देर शाम विवाहिता के पति ने मारपीट कर उसको केरोसिन डालकर आग के हवाले कर दिया, जिससे उसकी दर्दनाक मौके पर ही मौत हो गई। वहीं घटना की सूचना पुलिस को दी गई। वहीं आपको बता दें कि घटना को अंजाम देने के बाद आरोपी युवक घनश्याम फरार हो गया।
आपका कहाँ रहते हो?
दाताराम मंजोला।
अच्छा, ये पत्नी, ये औरत मरी, ये कौन है आपकी?
ये हमारी बहू थी, लड़का
आपके लड़के की बहू है। लड़के क्या नाम है
घनश्याम
और बहू का नाम क्या है?
सुनीता।
अच्छा, कैसे मर गई ये बताओ जरा।
मर के आ गई। हम तो साहब परे रहे नहीं दे तो मैंने लड़ाई हम हुई है जब 4 दिन में तो हमारे यहाँ लड़ाई होते और तो ले माने उल्टी सीधी ऐसी बातें करी और कहीं तरह राखत है आदमी को, दूसरे आदमी का को तो इतनी ही बात बाउंड कही कही इन्होंने कही कही बाप को फांसी लगा दी जाने और लगा दी मट्टी तेल डाल गाली।
आग लगा दी है।
हाँ जंगरा वो अब सो तो परे थे कि अरे आग लगी आग लगी पूरे सबने जाने हमारे घर वालों ने और व्यापार वाले। तब हम उठे हमने कि आगी तो लग गई कहीं जब बहु जरी तब हमने क्या जब मार डाली। तब हमने बच्चे ने जगह को जाओ तो एक जाओ तो दो हटे तो जब उन्हें उठा।
तो इसकी जो दूसरी शादी है ये, तो ये शादी करके लाया है।
हाँ दूसरे
इसके बच्चे क्या हैं?
एक और तीन एक जाओ एक जाओ एक हुआ
पहले वाले कितने बच्चे हैं? तीन बच्चे हैं पहले वाले। अच्छा, जानकारी पुलिस को दी थी?
है।
इसकी जानकारी पुलिस को दी है?
हाँ लिखा पड़ी भाई समझे।
मुजफ्फरनगर क्षेत्र के ग्राम कुटेसरा में पुलिस ने जुए खेलते 5 जुआरियों को गिरफ्तार किया है, जिनके कब्जे से पुलिस ने 82,000 रुपए की नकदी व ताश बरामद कर उन्हें जुआरियों को जेल भेज दिया है।
ये ग्राम कुटेसरा है। ग्राम कुटेसरा में एक रिजवान नाम का व्यक्ति है जो अपने घर में जुआ खिलवाता था और कल पुलिस ने दबिश देकर सूचना मिली थी। सूचना पर पुलिस ने दबिश दी और इनके पास से 8,200 रुपये और ताश के पत्ते जो जिससे खेल रहे थे, और 6 लोग, इसमें 5 लोग जो 5 जुआरी हैं वो गिरफ्तार हुए हैं और ये रिजवान अपने घर में ही खिलवाता था, वहाँ से इनको गिरफ्तार किया गया।
कृषि मंडी में नेशनल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट की बैठक हुई। कार्यक्रम के दौरान सभी पत्रकार साथियों को एकजुट रहने के बल दिया गया। इसके साथ नगर इकाई के अध्यक्ष अतुल शर्मा ने कहा कि किसी भी पत्रकार का उत्पीड़न बर्दाश्त नहीं किया जाएगा।
मंडी गेस्ट हाउस में जो है NUJ की तरफ से नगर कार्यकारिणी का विस्तार किया गया है, जिसमें माननीय हमारे अतुल शर्मा जी को अध्यक्ष बनाया गया है और 12 लोगों की जो है टीम बनाई गई है संगठन में, जिनको दायित्व और जिम्मेदारियां सौंपी गई हैं। और अध्यक्ष से लेके वरिष्ठ उपाध्यक्ष से उपाध्यक्ष, महासचिव, सचिव, उपसचिव, संगठन मंत्री, प्रचार मंत्री, सभी पदों पर जो है पत्रकार साथियों को जो है एक जिम्मेदारियां माननीय अध्यक्ष महोदय द्वारा दी गई हैं। और उनका कहना यह है और ये उन्होंने हमें भी ये चीज़ बताई है कि पत्रकार हितों के लिए जो है लड़ाई लड़ी जाएगी, आपस में सभी पत्रकार एक रहें और कभी भी किसी पत्रकार का अगर उत्पीड़न होता है तो पूरा मंच उसके साथ खड़ा रहेगा।
पहले मैं सभी अपने पत्रकार साथियों का आभार व्यक्त करते हुए और सभी नवनियुक्त पदाधिकारियों को बधाई देता हूँ। जो भी हमारी इस तरह की लड़ाई तो ना रहे तो अच्छा है, लेकिन किसी भी हमारे पत्रकार साथी का कोई भी विषम परिस्थितियाँ, किसी तरह की कोई स्थिति ऐसी बनती है तो उसमें पुरजोर एकजुट हम साथ में खड़े होंगे। इसलिए ये यूनियन का भी गठन किया गया है। NUJ National Union of Journalist of India की विस्तार क्रम में ये इकाई गठित की गई है सितारगंज से। सभी पत्रकार साथियों से मैं ये कहना चाहूँगा कि आपस में एक रहें, एकजुट रहें। कोई भी अगर समस्या किसी के सामने खड़ी होती है, किसी के घर परिवार के साथ या इस पत्रकारिता के क्षेत्र में, तो उसके साथ हम एकजुट होकर खड़े हैं। मैं जिस पद पर आज मुझे बैठाया गया है मेरे सभी साथियों के द्वारा, उस पर पूरी तरह खरा उतरूंगा। हर पत्रकार साथी के साथ भरपूर कोई भी लड़ाई होगी उसमें सबसे आगे खड़ा होकर उस लड़ाई को लड़ूंगा।
मेरठ के थाना प्रतापपुर दिल्ली रोड पर एक बार फिर तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला है, जहां दिल्ली रोड पर उस वक्त हड़कंप मच गया जब थाना प्रतापपुर के सामने रोड हादसे में एक 22 वर्षीय युवक की दर्दनाक मौके पर ही मौत हो गई, जबकि एक व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गया।
मेरा नाम सचिन है, गगोल का रहने वाला हूँ। मैं जैसे ही इधर से आ रहा था मेरठ साइड से, पैदल आ रहा था, मैं यहीं पे हेप्टाकेयर में काम करता हूँ। पहले उनकी स्कूटी का शीशा जो लगा मेरे बैग में लगा, फिर उसके बाद ये दूसरा बाइक वाला जा रहा था, उसकी साइड में लग के वे बाइक वाले भी गिरे। फिर इन की टक्कर हुई कैंटर में, वो दूसरा जो लड़का जिसकी डेथ हुई है वो फिर उसके पहिए के नीचे आ गया, दोनों पहिए के, अगले के भी निचले के। और दूसरा जो है उसका हेलमेट टकराया उसमें गाड़ी में, वो इधर की साइड गिर गया उल्टा।
तो लड़के को जानते हो आप?
नहीं, लड़के को मैं नहीं जानता, ये इधर की तरफ से आ रहे थे मेरठ साइड से।
किधर की तरफ से आ रहे थे? ये होंडा शोरूम के हैं।